ये है TPMS. TPMS का मतलब है tyre pressure monitoring system. मुझे लगता है कि आज की तारीख में जो टायर्स है उनमें ये जो सिस्टम है इसे लगाना चाहिए, क्योंकि जो रोड्स हैं इनकी कंडीशंस बहुत ही बढ़िया हो चुकी है। और अगर आपने हाईवे पर ड्राइव किया होगा तो आप कंटिन्यूसली हाई स्पीड में काफ़ी देर तक ड्राइव करते हैं, तो वैसे सिचुएशंस के लिए बहुत ही बढ़िया होगा अगर आपके पास इस प्रकार का डिवाइस होगा ताकि आप जो टायर है इसे मॉनिटरिंग कर पाएँ। दो चीज़ खास करके ये मॉनिटरिंग करता है, एक तो है एयर प्रेशर और दूसरा है टेम्परेचर। क्विक अनबॉक्सिंग करते हैं। तो ये है बॉक्स पैकिंग। अब ये जो सिस्टम है TPMS, ये दो टाइप के सिस्टम के साथ में आता है, इंटरनल या फिर एक्सटर्नल। ये जो सिस्टम मैंने लिया हुआ है ये है एक्सटर्नल सिस्टम, ये है इसका यूज़र मैनुअल, ये है वारंटी कार्ड। तो यहाँ पर मुझे इसे वॉल्व के ऊपर इंस्टॉल करना है और जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो ऐसा है कि एक बार आपने इसे लगा दिया, आसानी से ये निकलने वाला नहीं है। इसके लिए आपको ये जो टूल्स है इसकी आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो बॉक्स में देखिए ये टूल्स दिया हुआ है, प्लस ये नट भी दिया हुआ है। तो इस प्रकार के ये चार sensors दिया हुआ है और आपको अकॉर्डिंगली डालना है। फॉर एग्जांपल ये ये फ्रंट लेफ्ट, ये है राइट, तो अकॉर्डिंगली आपको जो टायर का वॉल है उसके ऊपर लगाना है। और ये देखिए ये है मेन यूनिट। अब ये जो यूनिट है इसे आपको जो सिगरेट लाइटर है उसके स्लॉट में डालना है और यहाँ पर USB port भी दिया हुआ है। तो बेसिकली ये जो पोर्ट है इसे भी आप यूज़ कर पाएंगे, मान लीजिए आपका जो स्मार्टफोन है उसे चार्ज करने के लिए। तो ये जो सिस्टम है इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज ये है कि एक बार आपने ये जो चीज़ लगा दिया टायर के ऊपर, उसके बाद में जब कभी आपको रिफ़िल करना होगा तब आपको ये जो स्पैनर है इसे यूज़ करना पड़ेगा। तो ये बहुत ही टीडियस प्रोसेस हो जाता है। उसे अवॉइड करने के लिए आप इस प्रकार के two way valve system use कर सकते हैं। ये जो sensors है इसके अंदर भी बिल्ट इन बैटरी है I think, जो कि आसानी से थ्री टू फोर इयर्स तक चल जाता है। तो मैं आपको ये जो फ्रंट राइट टायर में ये जो sensor है इसे कनेक्ट करके बताता हूँ। ये जो sensor है इसे आपको यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो ये फ्रंट राइट sensor है और जब आप इसे घुमाएंगे तो ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये जैसे जैसे आप इसे घुमाएंगे ये मूव करके यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए ये आ गया है यहाँ पर। इसका मतलब ये है कि ये जो sensor है ये अच्छी तरीके से फिट हो गया है। उसके बाद में आपको ये जो नट है इसे यहाँ पर टाइट करना है ताकि कोई इसे निकाल ना पाए। और टाइट करने के लिए आपको ये जो टूल दिया हुआ है इसे यूज़ करके इस प्रकार से टाइट करना है। ये देखिए अब मैंने इसे टाइट कर दिया है। तो यहाँ पर ये ये जो नट है इसे निकालना है और इसे यहाँ पे डालना है और ये जो पार्ट है ये आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में आपको इसे घुमाना है। उसके बाद में जो नट है इसे आपको टाइट करना है। उसके बाद में इसे आप कवर कर सकते हैं। अब जो इंस्टॉलेशन है ये हो चुका है। ये जो डुअल वॉल सिस्टम मैंने यूज़ किया था ये बहुत ही अनरिलायबल था। इनफैक्ट कुछ ही देर में तीन टायर के जो हवा है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो चुका था। तो मैंने ये जो सिस्टम है डुअल वॉल्व का इसे निकाल दिया है और जो sensors है उसे मैं एज अ कैप की तरह यूज़ कर रहा हूँ। I know कि चांसेस है कि ये जो sensor है इसे कोई ना कोई चोरी कर लेगा, लेकिन मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप एक बढ़िया क्वालिटी के TPMS system के लिए जाना चाहते हैं तो बेहतर होगा कि आप जो Internal TPMS system होते हैं उसके लिए जाइए, लेकिन उसका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो काफ़ी टीडियस होता है और प्रोफेशनल से अगर आप करेंगे तो बेहतर होगा। और वो करने के बाद आपको जो व्हील है उसका बैलेंसिंग भी करना है। ये जो सिस्टम मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फ़िलहाल तो काम कर रहा है और जो रीडिंग्स मुझे मिल रहा है उसमें तकरीबन plus and minus two P S I का डिफरेंस है। मतलब ये कि जब मैंने हवा भरा था इसमें तो चारों टायर्स में थर्टी टू का पी एस I था और जो सिस्टम है ये मुझे बता रहा है थर्टी फाइव, कभी कभार थर्टी फोर, कभी कभार थर्टी फाइव। जब मैं ड्राइव कर रहा था, जब टायर्स गर्म होते हैं तो जो पी एस I है थोड़ा सा इंक्रीज़ होता है। वैसे जो सिस्टम है ये एकदम पिन पॉइंट एक्यूरेट नहीं है, लेकिन इससे आपको अच्छा आइडिया मिल जाता है कि जो टायर है उसकी कंडीशन कैसी है। टेम्परेचर का जो रीडिंग है वो भी काफ़ी बढ़िया है और वाकई में अगर टायर पंचर होगा तो मुझे एग्जैक्टली पता चल जाएगा, क्योंकि जो पी एस I level है वो कम होने वाले हैं। अब ये जो प्रोडक्ट है ये मुझे पड़ा तकरीबन टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लेकिन मैं फिर भी सजेस्ट करूँगा कि आप जो Internal TPMS system है उसके लिए जाइए और बेहतर क्वालिटी का, मतलब कि प्रीमियम क्वालिटी का जो प्रोडक्ट है उसके लिए जाइए। देखते रहिए।